Hello students, good morning all of you. E-tutorial Vinayak inter college खजुरहट अयोध्या में आपका स्वागत है। मैं Dayashankar Yadav, class twelfth, subject biology में आज नेक्स्ट वीडियो लेकर के आया हूँ। टॉपिक है खंडी भवन, फ्रैगमेंटेशन। इस विधि में जनक पादप का शरीर दो या अधिक खंडों में विभाजित हो जाता है। प्रत्येक खंड पुनरुद्भवन द्वारा नया जीव बनाता है, जैसे स्पाइरोगायरा, यूलोथ्रिक्स, मार्केंसिया। यह अनेक विधियों द्वारा हो सकता है जो निम्नवत है। फर्स्ट है, संलग्न कोशिकाओं के मध्य उपस्थित मध्य पटलिका के घुल जाने से। सेकंड है, जलीय जीवों द्वारा क्षतिग्रस्त होने पर। थर्ड है, जलधारा के तीव्र प्रवाह द्वारा क्षतिग्रस्त होने पर। फोर्थ है, स्पाइरोगायरा की कुछ जातियों में संलग्न कोशिकाओं की अनुप्रस्थ भित्ति में कैपिटल एच के समान रचनाएं बन जाती हैं जो खंडन में सहायक होती हैं। फिगर के माध्यम से समझेंगे। फर्स्ट फिगर है जनक सुकाय का, जो टूटा हुआ भाग दिख रहा है, ये पूरी तरह से जनक सुकाय है। यहाँ से इसका टूटा हुआ भाग जो खंड के रूप में परिवर्तित होता है, यहाँ से टूट करके अलग होता है, जिससे नई संतति का विकास होता है, जन्म होता है। Thank you.